हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले लगभग 7 से 8 इंपॉर्टेंट स्टॉक्स, कुछ इंपॉर्टेंट बातें। तो चलिए फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले नज़ारा टेक के साथ। यस, तो नज़ारा टेक में आज के दिन अच्छी तेज़ी देखने को मिली, 6-6.25% की यहाँ पे तेज़ी है। ठीक है, इस स्टॉक में अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एक ज़बरदस्त शार्प गिरावट हम लोग को पहले देखने को मिली थी। आप सभी लोगों को पता ही होगा कि बहुत सारे सरकार ने डिसीजंस लिए थे कि गेमिंग से रिलेटेड कि ये बैन वो बैन चीज़ के चलते, उसके बाद जीएसटी वाला भी खबर सामने आया था। एंड बाद में अगर हम लोग बात करें तो यस, एक बहुत ही अच्छी पॉजिटिव खबर यहाँ पे सामने आई थी, कौन सी, जिसके ऊपर मैंने कल के दिन डिटेल में वीडियो भी बनाया था कि यस, जीरोधा के जो फाउंडर है निखिल कामत की अगर हम लोग बात करें, उन्होंने 100 करोड़ इसमें यहाँ पे निवेश किया, या फिर आप बोल सकते हैं नज़ारा ने 100 करोड़ रेज भी किया है, आप ऐसा भी बोल सकते हो। तो उसके बाद हम कह सकते हैं कि स्टॉक में हम लोग को एक बहुत अच्छी खासी रिकवरी देखने को मिली है और 6 महीने में स्टॉक लगभग 75% हम लोग को निचले स्तर से भागते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो गेमिंग इंडस्ट्री में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तो नज़ारा टेक जैसी कंपनी को आप स्टडी कर सकते हो। हालांकि देखा गया तो कंपनी रिस्की टाइप की कंपनी है डेफिनेटली, बट गेमिंग इंडस्ट्री में जितने भी इसके कॉम्पिटिटर है, ठीक है, ऑन मोबाइल की बात करें, जेंसार की बात करें, डेल्टा कॉप की तो हालत आप देख ही रहे हो, तो उसमें देखा गया तो नज़ारा टेक का परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर है, बैलेंस शीट स्ट्रॉन्ग है। यस, सिर्फ शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें, वहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग कम नजर आती है एंड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी कंपैरेटिवली थोड़े कम है, पब्लिक होल्डिंग ज़्यादा देखने को मिल जाती है। इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी घटिया हो गई, बट उसमें रिस्क बहुत होती है, तो उतना अगर आप मैनेज कर पाते हो एंड अगर आपको गेमिंग इंडस्ट्री में इंटरेस्ट है तो फिर आप चाहो तो इस कंपनी को स्टडी कर सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे टाटा मोटर, यस, ये भी फोकस में था। कमर्शियल व्हीकल के दाम आपको पता ही है कि 3% के आसपास उन्होंने यहाँ पे बढ़ा दिए हैं, तो इसका फ़ायदा टाटा मोटर को लॉन्ग टर्म में थोड़ा बहुत ज़रूर मिलेगा। सो आज के दिन देखा गया तो स्टॉक तो बहुत अच्छा कर रहा था, हरे निशान में चल रहा था, बट प्रेशर इतना था आज के दिन ड्यूरिंग the market कि जितना भी हरा चार्ट पैटर्न यहाँ पे बन रहा था उसको कंपनी सस्टेन नहीं कर पाई, मेंटेन नहीं कर पाई। एंड आखिर का जो एक घंटा था उसके बाद हम कह ही सकते हैं कि स्टॉक में हम लोग को गिरावट ही देखने को मिलेगी। गिरावट मतलब कोई पहाड़ नहीं टूटा है, केवल 2 रुपया ही नीचे है, बट येस लाल निशान में फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है, जो कि पूरे बाजार में आज हम कह सकते हैं कि लगभग 2:30 बजे तक हरे निशान में ही देखने को यहाँ पे मिल रहा था। तो ठीक है, मतलब हम कह सकते हैं आज का अगर मार्केट का हालत अगर ऐसा ख़राब नहीं होता तो टाटा मोटर भी शायद से हरे निशान में देखने को मिल सकता था। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है हरा या फिर लाल हो, क्योंकि ये जो खबरें हैं वो लॉन्ग टर्म में इनको बेनिफिट ज़रूर देती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे suzlon energy, यस, ये तो रडार के ऊपर यहाँ पे रहता ही है। बड़े प्लेयर ने पैसा यहाँ पे जब तक लगाया होगा बड़े बड़े खबरें यहाँ पे आ सकती है। ठीक है, जैसे मैंने इसके पहले भी आपको इससे पहले ये पॉइंट्स यहाँ पे कवर करके बताए थे। ठीक है, अगर आप इस चीज़ के चलते इस पे दाव लगाते हो तो फिर वो बड़ा प्लेयर कब एंट्री कर रहा है, कब एग्जिट कर रहा है, उसके ऊपर आपका फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। ठीक है, तो देखा गया तो आज के दिन भी 4-5% की तेज़ी हम लोग को सुजलॉन में भी देखने को यहाँ पे मिल रही है। ऑब्वियसली कोई 200-250 करोड़ लगा रहा है, मतलब कोई ना कोई उनके पास इन्फॉर्मेशन ज़रूर होगी। Then हम लोग बात करेंगे दो फेवरेट स्टॉक्स, दो RVNL की बात करें एंड IRFC की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, ये भी बहुत सारे लोग के रडार के ऊपर यहाँ पे रहते ही है। रडार मतलब क्या कि बहुत अच्छी खासी तेज़ी जहाँ जहाँ पे देखने को मिल जाते हैं वहाँ पे ब्लाइंडली बाइंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। अगर ये स्टॉक्स का परफॉर्मेंस कुछ हफ्तों तक भी अगर ऐसा ही रहा, मतलब 1-1% भी नॉर्मली अगर गिरते रहे तो भी बहुत सारे लोग क्विट करके यहाँ पे चले जाएंगे। मतलब जो तेज़ी में आ जाते हैं ना, तो ऐसे बहुत सारे प्लेयर हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। तो फंडामेंटली देखा गया तो ये कंपनियाँ बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देती है, ठीक है। सो हाँ, ये भी एक पॉइंट उतना सच है कि ये सरकारी कंपनी है एंड जैसे मैं बार बार आपको कहता हूँ कि डिफेंस की बात करें, रेलवे की बात करें और अन्य कोई भी सरकारी कंपनीज में अगर आप जाने का प्लान कर ही रहे हो तो ये पॉइंट तो आपने नोट ही करके रखना चाहिए, जो कि मैं बार बार रिपीट करके आपके दिमाग में इंस्टॉल करवा चुका हूँ। कौन सा? यस, इलेक्शन का पीरियड है, तब हम लोगों को इस प्रकार की वॉलेटिलिटी इन स्टॉक्स में यूजुअली देखने को मिल जाती है। तो ये पॉइंट भी आप यहाँ पे देख सकते हो। Then अगर रेलवे की बात करें तो ircon इंटरनेशनल में तो आज के दिन अच्छी गिरावट देखने को मिली, 2%, 5 दिन में देखा गया तो 10%, महीने भर में देखा गया तो अच्छी तेज़ी यहाँ पे है, 28% के नेट रिटर्न से 6 महीने में 150% के नेट रिटर्न से, साल भर में 250% के नेट रिटर्न है। तो यहाँ पे ओवरऑल हम कह सकते हैं परफॉर्मेंस तो कंपनी का बहुत शानदार यहाँ पे रहा है। सो अल्टीमेटली जिसका बिजनेस अच्छा होता है दोस्तों, आज नहीं तो कल इस प्रकार का दिन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल ही जाता है। तो इतने से छोटे मोटे गिरावट से कोई ज़्यादा खास फर्क पड़ता नहीं है। Then हम लोग बात करेंगे yes bank. हाँ, yes bank से रिलेटेड सवाल ज़्यादा रहती है क्योंकि इनके नंबर ऑफ शेयर होल्डर सबसे ज़्यादा है, आपको पता है 50 लाख से भी ज़्यादा शेयर होल्डर इसके देखने को मिल जाते हैं। तो कभी एक्सट्रीम तेज़ी आए या फिर गिरावट आए तो कमेंट में इससे रिलेटेड सवाल मैक्सिमम हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल ही जाते हैं। तो yes bank की अगर हम लोग बात करें, आज के दिन गिरा है, आज के दिन तो पूरा बाजार ही हम लोग को डाउन देखने को मिला था, तो कोई बड़ी ऐसी खास यहाँ पे इंटरनली ऐसी कोई यहाँ पे बात है नहीं। yes bank में इसके पहले भी आपको बोल चुका हूँ, ये ट्रेडिंग वाला स्टॉक ज़्यादा नजर आता है, इन्वेस्टमेंट मतलब वेल्थ क्रिएशन वाला तो स्टॉक है ही नहीं। वेल्थ क्रिएशन के लिए हमें लंबी पारी खेलनी पड़ती है। और yes bank की अगर हम लोग बात करें तो आपको पता ही है इनके बुक्स ऑफ अकाउंट्स, बहुत सारी पुराने केसेस आज भी इनके ऊपर पेंडिंग है, ठीक है। वो 81 बॉन्ड्स का जो केस था, सब कुछ ARC से रिलेटेड चीज़ें सॉर्ट आउट हुई थी एंड then उसके बाद 81 बॉन्ड का नया केस यहाँ पे सामने आ गया था। 81 बॉन्ड मतलब जो पुराने जो सीनियर सिटीज़न है उनको जो yes bank थी, पुरानी yes bank, ठीक है, तो उन्होंने चुना लगाया था बहुत सारे सीनियर सिटीजन को, बोला था कि सुपर FDA करके, ठीक है, और उनको बॉन्ड्स बेचे थे। अभी बॉन्ड्स तो आपको पता है कंपनी बंद अगर हो जाती है तो आपको बॉन्ड का पैसा तो मिलेगा, इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। तो इसीलिए मतलब उनको कोई बॉन्ड में इंटरेस्ट निवेश करने का कोई इंटरेस्ट तो था नहीं, बट उनको सुपर FD करके बोला गया था। तो ये केस अभी भी चल रहा है, 8,000 से 8,500 करोड़ का, मतलब इतना बड़ा केस हम लोग को देखने को मिला है। वो वापस रीओपन हुआ था एंड yes bank के खिलाफ वो केस गया था, ठीक है। तो वो वापस देखा गया तो शायद से अभी हाई कोर्ट से हारे थे वो, अभी सुप्रीम कोर्ट में वो जा चुके हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे चलती रहेगी, तो ये पॉइंट हम लोग को पता होना चाहिए। और इसके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो भी बनाया था कि yes bank भविष्य में एक डिविडेंड दे सकता है, बट अगर देगा तो वो फंस जाएगा, फिर वो 81 बॉन्ड वालों को 8,500 करोड़ उनको देना पड़ेगा अगर वो डिविडेंड देते तो।
तो फिलहाल तो देखा गया तो बैंक तो बहुत ही नाजुक स्थिति से गुजर रही है, तो डिविडेंड विविडेंड का सपने हम लोग देखें तो ये पॉइंट्स हमें पता होना चाहिए। जो लोग ब्लाइंडली यहाँ पे जाते हैं उनको ये चीज़ें यूजुअली पता होती नहीं है। JFS की बात करें तो ठीक है, 1-1% यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है, धीमे धीमे करके सर ये नीचे आ रहा है, ठीक है ना, तो ये चलता रहता है दोस्तों। शेयर मार्केट नीचे आएगा ऊपर जाएगा। अभी जब शुरुआत हुई थी तो कैसे लोअर सर्किट देखने को मिलते थे, थोड़ी ना खत्म हुआ, फिर बाद में तेज़ी भी देखने को मिली, तो ये चलता रहता है दोस्तों। अगेन कह रहा हूँ, अगर आपको इसके बिजनेस के ऊपर भरोसा है तो बने रहिए, अगर आपको लगता है नहीं नहीं बिजनेस में कोई दम नहीं है तो फिर बने रहने का कोई सेंस बनता ही नहीं है, ठीक है। एंड अगर आपको लगता है कि जब इसका बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा तब उसके बाद उसको एनालिसिस कर लेना कि कैसा परफॉर्मेंस है, क्या अच्छा रेवेन्यू जनरेट कर पा रहे हैं, प्रॉफिटेबिलिटी दिखा पा रहे हैं, क्या ग्रोथ नजर आ रही है कि नहीं, गाइडलाइंस क्या है कंपनी के, उसके बाद भी आप चाहो तो निवेश कर सकते हो। रैंडमली बाइंग सेलिंग मत यहाँ पे कर लेना, उससे कुछ होना जाना तो है नहीं। सो देखा गया तो जियो में सबसे खास बात क्या है कि यस, इनके पास दो एडवांटेज है, एक तो है पैसा बहुत सारा, ठीक है, रिलायंस वाली कंपनी, एंड सेकंड इनका मैनेजमेंट, ठीक है। फिलहाल ये दो ही ऐसे स्ट्रॉन्ग पिलर्स है जिसके चलते यहाँ पे बड़ा दाव यहाँ पे फिलहाल तो लगाया जा रहा है। बिजनेस तो अभी इतना कुछ खास हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को नहीं मिला है। टाटा पावर की बात करें, कमाल की कंपनी है, स्लो धीमे धीमे करके ऊपर जाने वाली ये कंपनी है, कोई एकदम धूम धड़ाकेदार तेज़ी हम लोग को इसमें देखने के चांसेस तो कंपैरेटिवली कम रहेंगे। बट रिन्यूएबल सेक्टर की बात करें, clean energy, green energy, electric vehicle, charging station, ये सभी जो पैरामीटर्स है दोस्तों इस कंपनी के लिए बहुत ही शानदार है। आज के दिन 1.5% यहाँ पे गिरा है, कोई बड़ी बात नहीं, 6 महीने में देखा गया 30% हम लोग को भागते हुए देखने को मिला है, ठीक है। जैसे कछुआ चलता है ना, ऐसा लगता ही नहीं कि चल रहा है करके, बट धीमे धीमे करके वो आगे बढ़ता रहता है, वैसे ये कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। अगर आप इससे बहुत ज़्यादा रिटर्न्स एक्सपेक्ट करते हो तो थोड़ा सा मुश्किल यहाँ पे देखने को मिल सकती है, ठीक है। सो अगर आप स्लो एंड स्टडी अगर आप ग्रो करना चाहते हो तो फिर आप इस कंपनी के बिजनेस को स्टडी करके आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि ये कंपनी किस हिसाब से ग्रो यहाँ पे कर सकती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो यस, JSW infra का IPO हम लोग को सामने आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। रिपोर्ट के जरिए पहले खबरें थी, बाद में सारी चीज़ें ऑफिशियली सामने आते हुए देखने को मिल रही है। तो IPO कैसा है, क्या जाना चाहिए? ऑब्वियसली जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, वो हर किसी का अपना अपना डिसीजन होना चाहिए। बट लिस्टिंग गेन कितना है, हम तो यही तो देखते हैं। लिस्टिंग गेन मतलब क्या, ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रहा है, इससे एक अनुमान मिलता है। मैं अगेन कह रहा हूँ ग्रे मार्केट प्रीमियम ये कोई गारंटी नहीं है। मैं कितने सारे लोगों के आज भी कमेंट देखता हूँ, वो तो कहते हैं कि सर GMP तो 50% बता रहा था, ये लिस्ट तो 20% पे ही हो गया। अगेन कह रहा हूँ ये कोई गारंटी नहीं, वो 20% भी हो गया वो भी बहुत अच्छी बात है, माइनस में भी जा सकता है। आप शेयर बाजार में हो दोस्तों, एक अंदाज़ा होता है, वो एक अंदाज़ा, ठीक है, कोई गारंटी वाली बात नहीं है, हम लोग बाजार में हैं। तो फिलहाल अगर देखा गया तो प्रीमियम कितना है, 13 का ही प्रीमियम चल रहा है, और प्राइस कितना है शेयर 120 ऐसा कुछ आसपास है, मतलब कितना रहेगा रफली हम बोल सकते हैं 10-15% के आसपास GMP चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो 10-15% यूजुअली मैं तो इतना ज़्यादा फोकस यहाँ पे नहीं करता हूँ, 10-15 एकदम 10% के आसपास अगर रहेगा, ठीक है, थोड़ा बहुत भी बाजार में 19-20 अगर कुछ हो गया, अगर आज के दिन जैसा हुआ है वैसे अगर 1-2 दिन भी अगर चल गया तो ईजिली इनके प्रीमियम्स यहाँ पे उड़ सकते हैं, ठीक है, ये रिस्क होती है। अगर 50% के ऊपर अगर GMP रहता है तो थोड़ा बहुत वहाँ पे हम रिस्क ईजिली वहाँ पे ले सकते हैं। एकदम 10% के आसपास रहेंगे या फिर सिंगल डिजिट में अगर कंपनी का प्रीमियम रहेगा तो एक रिस्की IPO उसको यहाँ पे माना जाता है in terms of listing gain के हिसाब से, ठीक है। लॉन्ग टर्म के लिए कोई जाना चाहते हैं तो अपने हिसाब से स्टडी करके जा सकता है, ठीक है। कंपनी कोई ख़राब नहीं है, JSW group वाली ये कंपनी है, तो ये भी पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। Then हम लोग बात करेंगे दोस्तों फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी तो आता ही आता है, ठीक है। एंड इसमें अगर आपको पता ही है दुनिया का नंबर 1 अगर कोई स्टॉक यहाँ पे रहेगा AI से रिलेटेड, ठीक है, एक एनवीडिया एंड टेस्ला, ये बहुत बड़ी कंपनियां हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो एनवीडिया की बात करें तो शेयर भी इनका कमाल का परफॉर्मेंस देता रहता है, आप चेक भी कर सकते हो। यहाँ पे ज़बरदस्त तेज़ी हम लोग को देखने को मिल रही है। पहले तो जब ये क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड भी जो यहाँ पे माइनिंग यहाँ पे चलती थी, ठीक है, तभी भी इन्होंने जमकर पैसा यहाँ पे छापा। एंड उसके बाद अभी AI की बात करें, ठीक है, चिप की बात करें, सेमीकंडक्टर की भी बात करें, तो ये सारे ऐसे पैरामीटर्स हैं जो कि फ्यूचर ओरिएंटेड है और इसमें कंपनी एग्रेसिवली काम यहाँ पे कर रही है और लीडिंग कंपनी है। तो हर एक कंट्री दुनिया में जितने भी बड़े बड़े देश देखने को मिल जाते हैं उनमें बड़े बड़े कंपनीज भी देखने को मिल जाती है, वो एनवीडिया के साथ ही टाइप्स करते हुए देखने को मिल जाते हैं। सो चलिए दुनिया की बात छोड़ दीजिए, हम हमारे भारत देश की बात करें तो ऑलरेडी हमें पता है रिलायंस ने यहाँ पे किसके साथ टाइप यहाँ पे किया था, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एनवीडिया के साथ ही उन्होंने टाइप किया था, किससे रिलेटेड, AI super computer से रिलेटेड। Then अगर हम लोग बात करें टाटा ग्रुप ने कुछ दिनों के बाद अनाउंसमेंट किया था, जो कि एनवीडिया का न्यूज़ रूम है, उन्होंने ही बता दिया कि टाटा के साथ उन्होंने पार्टनरशिप यहाँ पे की है AI infrastructure build करने से रिलेटेड। एंड then दोस्तों उसके बाद अभी infosys, यस दोस्तों infosys के साथ भी हम यहाँ पे कह सकते हैं कि एनवीडिया का जो करार है वो हम लोग को एक्सपांड होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। ADR भी आप देख सकते हैं infosys का 1.5% हम लोग को अच्छा खासा भागते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये भी खबर आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, एनवीडिया के जो न्यूज़ रूम है वहाँ पे हम लोग को फ्लैश होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है कि जो कंपनी है इन्हीं के साथ यहाँ पे मिलकर हम लोग को यहाँ पे बहुत ही अच्छा खासा जो AI tool जो रहता है बिजनेस पर्पस के लिए वो बिल्ड करने का प्लान यहाँ पे लेकर चल रही है। तो डेफिनेटली इसके पहले भी उन्होंने एनवीडिया के साथ करार करके रखा था, तो वो उसका एक्सपांशन ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इसके लिए एनवीडिया अगर हम लोग बात करें तो infosys के 50,000 एम्प्लॉयज़ को ट्रेन यहाँ पे करने वाली है AI technology से रिलेटेड। तो डेफिनेटली जिन जिन को यहाँ पे AI से रिलेटेड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नॉलेज यहाँ पे रहने वाला है, इसको कैसे इस्तेमाल करते हैं, जिनको इससे रिलेटेड चीज़ें पता यहाँ पे होने वाली है, भविष्य में हम ज़रूर कह सकते हैं उनका डिमांड भी हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो टेक्नोलॉजी ऐसी होती है दोस्तों, जैसे जैसे यहाँ पे चीज़ें चेंज होती रहती है तो इससे रिलेटेड जो भी लोग होते हैं उनको ये चीज़ों को अडॉप्ट भी यहाँ पे करना होता है। अगर आप यहाँ पे रेसिस्टेंस टू चेंज यहाँ पे बन जाते हैं कि अगर चेंज करने में अगर आप मना ही कर देते तो फिर आप पता ही है कि आप आउटडेटेड यहाँ पे हो जाओगे एंड पीछे पीछे यहाँ पे पड़ जाओगे। तो इसीलिए आप देख सकते हो जितने भी ये कंपनियाँ हैं AI का इस्तेमाल अपने बिजनेस में यहाँ पे इन्वॉल्व करते हुए देखने को मिल रही है। अब ये टेक्नोलॉजी वाली कंपनी तो ठीक है, बट बाकी भी कंपनियाँ अगर हम लोग देखेंगे, ठीक है, वो भी AI जहाँ जहाँ पे इस्तेमाल हो सके वहाँ वहाँ पे उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। बेसिकली AI मतलब क्या दोस्तों, चीज़ें फास्ट होगी, टेक्नोलॉजी का एक ही काम होता है, अगर कोई काम पहले 10 मिनट में हो रहा है तो वो 10 मिनट से कम यहाँ पे हो जाएगा। टेक्नोलॉजी वही चीज़ करती है, मोर टाइम भी कम करेगा और मोर इफिशिएंटली भी यहाँ पे करेगा, आउटपुट भी अच्छा आएगा, बस वही एक उसका यहाँ पे काम होता है। सो जो जो यहाँ पे AI से रिलेटेड डेवलपमेंट्स में आगे यहाँ पे बढ़ रहे हैं उनका बिजनेस भी मोर इफिशिएंटली यहाँ पे बन सकता है, यही चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो infosys भी इसी में हम लोग को एनवीडिया के साथ भी कारोबार करते हुए देखने को मिला, मतलब एनवीडिया आप देख सकते हो infosys, TCS, Reliance के साथ इनकी पार्टनरशिप होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो मतलब वो कितनी शानदार कंपनी आप उससे अंदाज़ा लगा सकते हो। एनीवेज, आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, 25 वीडियो की लिस्ट भी आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।